पर आपका एग्जामिनर अगर नाउन पर बेस्ड क्वेश्चन पूछता है तो वो सिर्फ पॉजेसिव केस के पूछता है बेटा। नाउन में अगर नाउन केस में क्वेश्चन आता है तो एक ही केस का आता है पेपर में, किसका? पॉजेसिव केस का। सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव काम आते हैं जब हम प्रोनाउन के एरर सीख रहे होते हैं। वॉकेटिव english में कहीं काम नहीं आता। हिंदी में भी आप समझो, हे रे अरे, किसी को पुकारने के लिए जो शब्द यूज होते हैं, संबोधन कैसे दिया, बुलाया कैसे आपने उसको, उसे कह रहे हैं वॉकेटिव केस। तो इसके एरर बनाना पॉसिबल नहीं होता। तो आपका फिलहाल का पूरा फोकस किस पे होना चाहिए? पॉजेसिव केस पे। अब ये पॉजेसिव क्या होता है? पॉजेसिव का मतलब अधिकार या संबंध होता है। दोनों शब्द हिंदी में अपने मुंह से बोलो, एक बार और बोलो। अधिकार दिखाते हैं निर्जीव चीजों पे और संबंध दिखाते हैं सजीव के साथ। दोनों को दिखाने के लिए हिंदी में का, के, की का ही यूज होता है। ये बेंच किसका है बोलेंगे, भाई किसका है बोलेंगे, समझ गए? तो आपने चाहे रिलेशन दिखाना है, आपने चाहे अधिकार दिखाना है, दोनों ही सूरतों में english में क्या बोला जाता है? पॉजेसिव। तो हिंदी में इसे दिखाने के लिए इस्तेमाल होता है का, के, की। क्या यूज हो रहा है बच्चों? जबकि english में एक ही शब्द होता है तीनों के लिए। english कह रही है भाई का का मतलब भी ऑफ है, की का मतलब भी ऑफ है और के का मतलब भी ऑफ है। पर आपका एग्जामिनर कह रहा है मैं तो पेपर में ऑफ के नहीं एपोस्ट्रोफी एस के एरर बनाऊंगा, क्योंकि का के की की english एपोस्ट्रोफी एस भी है और ऑफ भी है। फिर ऑफ के क्वेश्चन क्यों नहीं आ रहे मैम? ऑफ के कोई रूल्स नहीं है, जहां भी का के की चाहिए आप लगा सकते हो, यानी कि इसे गलत लिखना संभव नहीं है। ज्यादा गलत किसको लिखा जा सकता है? एपोस्ट्रोफी को, क्योंकि बच्चे को इसके नियम पता नहीं होते। तो हमारा एग्जामिनर ऑफ के एरर्स को अवॉइड करते हुए पूरा फोकस कहां रखता है? तो बेसिकली नाउन केस का सीधा सा मतलब जो मैं आपको पढ़ा रही हूं वो सिर्फ यूजेस ऑफ एपोस्ट्रोफी एस है। हम क्या पढ़ रहे हैं? यूजेस ऑफ। ये तो मैंने आपको बैकग्राउंड क्लियर करा है कि ये एपोस्ट्रोफी एस आया कहां से है, क्या करता क्या है, यूज कैसे होगा, वो सारा हम यहां पढ़ेंगे। तो अल्टीमेट टॉपिक क्या है? Uses of apostrophe S. Uses का मतलब क्या है मैम? कहां एपोस्ट्रोफी एस लगाना है और कहां एपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाना है, उसे हम कहते हैं यूजेस। अब एपोस्ट्रोफी एस करता क्या है? काके की दिखाता है। काके की का क्या मतलब है मैम? पोजेशन दिखाएगा। पोजेशन क्या चीज है? नाउन केस का एक पार्ट है। नाउन केस क्या है? सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट से संबंध दिखाने वाले शब्द नाउन केस यानी कारक कहलाते हैं। समझ गए बेटा? तो हम कौन से केस को डिटेल में पढ़ रहे हैं? पॉजेसिव केस को।